हे दोस्तू तो आप में से बहुत किसी ने बेसिक साइन्स इंजिनेरिंग ड्राइब के लिए English मिडियम के बुख्स के रिक्वेस्ट की यहाँ एक ऐसे इन पॉप्लिकेशन कोई लोकेशन नहीं है यह न्जा। का परकाशन है और काफी समय से यह वर्क पर है बहुत ही रेपूटेट प्पप्लिकेशन है एशियन प्पप्लिकेशन का बेसिक साइंस एंजिनरिंग ड्रॉइंग यहां पर हमारा जो असिस्टेंट लोको पाइलेट एंड टेकनेशियन जो पूछने जाने वाले हैं बेसिक साइंस एंजिनरिंग ड्रॉइंग उसके लिए यह बुक है काफी ज़्यादा यूसपूल यहां पर आपको चैप्टर वाइज इसका पीडिया भी फ्री में मिल जाता है ताकि अब हर बैठे बुक को चेक कर पाऊ तो जरूद से उसके लिए हमाले चैनल को सब्सक्राइब करके ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकिशन आपको मिल जाए और आप कहीं से भी है आपके चेत्र मे वाधिम से बुक आपको हम डेलिवरी मिल जाएगा तो चलिए देखते हैं यहां पे इनोंने अपना बहुत सारे बुक्स का भी यहां पे दिये गया है इन में से भी अगर आपको कोई बुक चाहिए तो आपको मिल जाएगा मैक्सिमम टैटल मेरे पास एविलेबल है यह सार कि देखते हैं यहां पे अफकर टीन टॉपिक के कवर कर रहे देखिए पहला पार्ट में यहां मैथेमेटिक्स दिया गया है इसेंड पार्ट में जेंडरन इटलिजरिजिनेंगर थरड़ पार्ट में ब्हुत साइब इंजीनेरंग तो में तो हमारा यही पार्ट है बड़ चलिए हम लोग सुरू से देख लेता हैं यहां mathematics भी आपका इससे हो जागी कापी अच्छा है कि एक बुक में ही आपको सारा कुछ मुल गया maths रेजिनिंग और basic science तो यहाँ पे नंबर सिस्टम से स्टार्ट किया गया है किस टाइप से कैसे कोशन देगा है वो भी अभी मैं आपको दिखाऊंगा review मिलाज तक बने रहे हैं तो यहां पे पहला चैप्टर नंबर सिस्टम मैथमेटिक से यहां पे सुरू में सारा कुछ theoretical दिया गया है समझाया गया है English language में उसके बात इस चैप्टर से रेलेटेट नंबर सिस्ट कोशन दिये गया है देख सकते हैं यहां पर और यहां पर भी आपको multiple choice question देखने को मिल जाएंगे प्रैक्टिस के लिए भी बहुत सारा इसमें आपको question देखने को मिल जाएगा लास्ट में यहां हमारा answer की दिया गया है उसके बाद हमारा दूसरा चैप्टर स्टार्ट होत mcq question भी दिये गया है तो mathematics तो यही है आगे चलिए मैं reasoning भी आपको दिखा देता हूं reasoning भी एक से दस पेज जाना है आई है यहां पर हमारा second part general intelligent and reasoning शुरु में यहां पर भी theoretical थोड़ा मोड़ा समझाए गया है और last में mcq question दिये गया है practice के लिए काफी ज्यादा question भी यहां practice के लिए आपको मिल गया है 100 question मिल गया है उसके बाद दूसरा हमारा तीसरा most important topic हमारा basic science and engineering drawing है यहां पर engineering drawing दिखाया गया है यहां से सारे tools बगर यहां पर देख सकते दिखाया गया है जितने engineering drawing के जितने topic है सभी को cover किया गया है हमारा और इसमें भी आपको mcq question देखने को मिल जाएगा अभी आगे आपको मैं दिखाऊंगा छोटे-छोटे में ही बहुत सारा यह आपका chapter cover करेगा और यह book अगर आपको हिंदी में चाहिए तो अभी तक हिंदी में में मेरे पास available नहीं है जैसे यह आएगा मैं आपको इस channel के मातिम से अबडेट कर दूँगा जरूद से channel को subscribe रखेगा तो यहाँ पर भी आप mcq question एंसर की वगरा सब कुछ देख सकते हैं अब सारी chapter खतम हो रहा है theoretical समझाया जा रहा है और last में mcq question दिए गया है तो आपका revision के लिए बहुत ही एक अच्छी book है यह आप पहले से भी आपके पास कोई book होगा तो आप बिल्कुल से इस book को लेके अपना revision कर सकते हैं क्योंकि बहुत सारे इसमें practice set है साइस के लिए बहुत सारे mcq question वेगरा दिए गया है और मैंने इसका price नहीं बताया प्राइज है तो बिल्कुल से आप इस book के लिए मुझे whatsapp के माधिम से contact कर सकते हैं courier के माधिम से या speed post के माधिम से book आपको home delivery मिल जाएगा और जल्दी करिएगा क्योंकि stock limited है vacancy qq काफी बड़ी है यह assistant local pilot का all over India से यहां पे student भरते हैं forum तो books बहुत जल्दी stock out हो जाता है तो आपको यह चाहिए तो जल्दी मुझे message करिए ताकि मैं आपको यह book by post के जरी यह भेज सकूँ इस book को आप चेक कर पा उसके लिए मैंने आपके लिए 10 पे 20 का PDF बनाया है उससे आप download कर सकते हैं हमारी video के description में में मेरा google drive का link है वहां click करके बड़े आसांस आप उसे download कर सकते हैं और जरू से हमारे चैनल को subscribe कर लिए ताकि आने वाले books की सूचना आपको मिलती रहे तो चली मिलते हैं next video में फिर के स्रीट सब्सक्राइब के साथ तब तक के लिए bye bye